बिस्मिल्ला रह्मान रहिम यह हम अनारकली बजार में आये हैं सिंडी ब्रेयनी और कॉर्मा टेस्ट करने यह अपने पच्छमन से काया करते थे मुझे 25-30 साल होगे यहां पराते हुए यह आप देख सकते हैं इनकी ब्रेयनी का जाइका पूरे लहोर की ब्रेयनियां से बिल्कुल मुख्लिफ है भाई कितने साल होगे आपकी शौप को यहां पर 40 साल से यह अनारकली बजार में इनकी शौप के बिल्कुल सामने गली में कुत्बु दिनबवी का मजार है यह आप देख सकते हैं यह आप देख सकते हैं यह आप दिक सकते हैं यह इójिनकी ब्umb contrat दूर फस्ति FM इसके साथ राइका और रोसलाण भी अबी आळाएगा यह इनका चिकन कॉरमा है जी किसी जमाने में यह मटन कॉर्मा भी बनाया करते थे लेकिन आजकल महंगाई के विड़ा से फॉर्डेबल नहीं है इनका कॉर्मा बनाने का अंदाज सबसे मुनफरिद है बिल्कुल देहलवी रेसिपी के मताबिक बनाते हैं ये साथ में सादा नान और ये पर्यानी सिंडी ये इसके साथ राइता भी आ गया है सीरे के साथ प्तियार गिये रहता है बहुत ही जाइकादार होता है इनका राइता भी आइकोड़ के आपको पसान दाए है ये सैलड और अजीम बाई बैटो बिसमिल्ला गरो ये अजीम बाई ने पहला भाई दिया है ये तब से मैं खा रहा हूँ ये बर्यानी जब इसकी हाफ लेट की कीमत 15 रुपे और फुल की कीमत 30 रुपे हुआ करती थी अब इसकी हाफ की कीमत 90 है और फुल 170 की कर दी लिया इन्होंने लेकिन इनके साइके में बिलकु भी फरक नहीं आया अनारकली बाजार में कुक्ट बाजार के करीब बंबे ब्रयानी के नाम से मुशूर है पर बिल्प बाजार में कीरा के अन्होंने की calamओरी अल्प सब्सके फ выход प्रहां नहीं टो yमाना साथ अर्वन नहीं बन थी में बोजय को तो रेटी आने में काव्रा कैमरा नाग्राम ब सकत को की भी यह भालने है और कि नहीं कि अच्छा रारी बढ़ने दिदी ज conscious ​​ यह भी बढ़ जाटाइए है मिल उघ्टान श्टान संनесальный ने ड़ी जसी अधानी है बढ़ार स्नुनक्राइण साथ को सब्सक्राइण है झाला, मावाहे Всेffend राई के हाझी छिकमी का सब्सक्राइण है प्रूम्नै इन थे लाराइख कर्मे का अपना ही मज़ा है कर्मा बेंका था गांका इनका पसांद आए कर्मा कर्मा का अनका आप अनारकणी बगार नारकणी बजार में जब भी आएं ये बंबे ब्रेहनी और देहलवी कर्मा जरूर टेस्ट करें आजमाई शर्ट है अब खाने से हम फारिग हो चुके हैं यह असल में पेपर मार्केट कहलाती है यह फोरसल पेपर के गुदाम है यहां पर तो इसके बाहर मेंन पर अनार के लिक परस है दजलंदर मोती चूस है चंद कदम आगे ही यह शौप है और कुत्ब नियुब के मजार के गली के बिलकुल सामने यह शौप है यह इस गली में अपने वक्त का एक शेहनशाह असूदा-ई-हाग है अपनी आहरी रामगा में वो बादशाह जिसने गुलामी से अपनी काब्लिय जानत और बहादरी के बल्बूते पर वो मुगाम हासिल किया के हाक में वक्त तहलाया और आज इसकी कबर पर दिया जलाने वाला कोई नहीं है यह इनके मजार का कुत्बा है यह अलसुल्तान कुत्बदीन एबक रहमतुल्ला वपाद छेसो साथ हिज्री पर मताबक बारासो दस एसवी समयने के 900 साल होने को आगे है यह इनका मजार है यह मैं आपको दिखा सकता हूँ यह मजार का दाहली गेट है यह आप देख सकते हैं कि वक्त कैसे जब पेंतरा बदलता है तो शेहनशा भी बेबस हो जाते हैं और अल्ला ताला की जात ही ऐसी है कि जो हमेशा काइम और दायम रहेगी बाकी सब को फना है यह मैं आपको करीब से इमकी कबर का तावीज भी दिखा देता हूँ यह तीन स्टेप चड़ने के बाद यह वक्त के हाकिम असूदा-ई-हाग है अल्ला ताला इन पर अपनी रहमतें और बड़कतें नाजल फरमाए सब में दुनिया से चले जाना है और नाम उनी का जिन्दा रहता है जो के अच्छे काम करते हैं और जि अगे मरमर की जाली का खुशूरत काम यह आप गुम्बद भी देख सकते हैं लेकिने एक विरानी का मनजर पेश कर रहा है कहां के हजारों लोग इनके आगे तोड़नश बजार लाते होंगे और कहां यह कब रके लिए फात्या करने भी कभी कबार ही को या जाए तो इसकी म और मैं इसी के साथ ही अपने विलोग का खात्मा करूंगा यह एक चीज मैं आप और दिखाता हूं यह मजार के पिछे यह एक थोड़ा साब को मंदर का हिस्सा नजरा रहा होगा यह भी एक बहुरी तरी ही अहमित का हमिल है और यह कम से कम यह साथ-आठ सो साल पुनाना है इसका नाम अब तो मुझे यार नहीं इस पर भी कभी को विलोग बनाएंगे आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताके मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो बना सकूं अल्ला ताला आप सब का हामियो नासिर हो तो इजाज़त चाहता हूं अल्ला हाफ इस